माननिय राष्ट्रपती महोदय, आपकी अनुमती हो, तो समारों का शुभारम किया जाए नमस्कार, केंद्रिय शिक्षा मंत्राले के स्कूल शिक्षा एवं साक्षर्ता विभाकियोर से आप सभी का हादिक अभिवादन आज शिक्षक दिवस के असर पर माननिय राष्ट्रपती शिमती द्रौपदी मुर्मू के करकम लोद्वारा योग्य शिक्षकों को वर्ष दो हजार बाईस के राष्ट्य शिक्षक पुरस्कार प्रदान किये जाएंगे इस वर्ष 45 शिक्षकों को राश्ट्य पुरस्का से सम्मानित किया जाएगा इन में से 24 शिक्षकों की उपलब्धियों पर आधारीत एक लगू फिल्म अब आप सभी के समक्ष प्रस्तुत है जवाहर नवोदे विद्याले ठियोक शिमला के कम्प्यूटर शिक्षक श्री अमिद कुमार जी ने चात्रों के लिए कम्प्यूटर विज्ञान शिक्षकों को बहुत आकर्शक बना दिया है इसके लिए उन्होंने ICT का सहारलिया और मिश्री शिक्षण पंधती का इस्तेमाल किया अनग अनग देश के छात्रों को स्काइप के जरिए परिचित भी कराते हैं बड़वासनी गवर्मेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल जहां शिरिमती अनग देश्या ने केमेस्ट्री में बच्चों की जिक्यासा बढ़ानी के लिए कई अनूठे तरीफे अपनाए हैं जैसे म्यूजिकल पिरियोडिक टेबल, क्यू आर कूर्स के माध्यम से जानकारी उपलब्द कराना अनग देश्या ने अपने स्टूडेंस को परवता रोहन के लिए ले जाकर एक नया कीर्थिमान स्थापिक किया है श्रीमती अंजू तहिया को बतोर शिक्षि का राष्टिय सम्मान 2022 से सम्मन किया जाता है पुद्दुचेरी के मुदलियार पेट में स्थित अर्चना सौप्राइन आईकर हाई स्कूल के बेहद लोग प्रिये शिक्षक हैं श्री डी अर्विंद राजा जी इन्होंने अपने अभिनाव शिक्षन प्रणाली से अपने विद्यार्थियों में सिक्षा और परियावरण के प्रती रूची जगाई जिसकी वज़े से आज इस स्कूल ने देश विदेश में अपनी अलग पहचान बनाई है शिक्षक के क्षेतर में उनके अमूर्य योगदान के लिए श्री डी अर्विंद राजा को बतौर शिक्षक राष्टी सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है यह है पंजाब मंसा गवर्मेंट मौडल सेकेंडरी स्कूल के प्रिंसिपल श्री अरुन कुमार गर्ग इनोने स्कूल में किचिन गार्डिनिंग, सबजेक लैप्स और एजुकेशन विलीज जैसे नवीन प्रयास चुरू किये इनोने गड़ी सीखने को और आनंद में बनाने के लिए कई नवाचार किये छात्रों में रचनात्मक सोच के लिए स्कूल के सम्रिध पुस्तकाले की किताबों पर छात्रों से समीक्षा लिखवाते हैं शिक्षा के प्रती इनके समरपड़ को सरकान ने सराहा श्री अरुल कुमार गर्गिफो बतौर शिक्षत राश्री सम्मान 2022 से सम्मान लिख पिया जाता है जिलाद बांकुरा, प्रदेश, पश्चिम, बंगाल और ये हैं यहां के जॉयपूर प्राथमेक विद्याले के स्रिजन शी प्राइमरी टीचर शी बुद्ध देव दत्ता ग्रामीर प्रिष्ट भूमी के इस विद्याले में अपने रच्चनात्मत तरीकों से वो विद्यार्थियों का शिक्षा के प्रती उत्सा बनाए रखते हैं इनकी कर्तव्य निष्ठा को सरहते हुए इन्हें बतार शिक्षक राश्च सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है ये है राजस्थान के उद्यापुर जिली में राजिकिय उच्च माध्यमिक विद्याले पारगिया पाड़ा के शिक्षक श्री दुर्गा राम मुवाल बाल मस्दूरी और बाल तसकरी से बच्चों को छुडा कर वो उन्हें स्कूल तक ले आये हैं श्री दुर्गा राम को उनके निलंतर प्रयासू और अथक समर्पन के लिए बतार शिक्षक राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है मिलिये करनाटक के तुमाकरू डिस्टिक्ट के केमलिय विद्याली की जी विग्यान की शिक्षका जीप पूंसनकारी से जिन्होंने हाट इंटेग्रेटेड टीचिंग की एक नई पग्धती को अपनाया है इन्होंने पार्टिक्रम को पढ़ानी के लिए इसे कला के साथ जोड़ा इससे चात्रों को कठीन विश्यों को बहुती आसान तरियके से पढ़ाया जा सकता है जीप अंसनकारी को बतार शिक्षका राष्टिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है मेघाले के इस्ट कारो हुल्स में एडू स्रे हायर सेकेंडरी स्कूल की शिक्षिका है श्रीमती गमची तिमरे ये गामेन दुर्गंध और खनंग शित्रों के बच्चों को मदद करने के लिए काम कर रही है नमीन शिक्षन करक्रमों की शिरुवात की ताकि इन बच्चों को शराब, घरेलू हिंसा और कम उमर में विवाज जैसी सामाजिक बुराईयों से बाहर निकाला जा सके श्रीमती गमची तिमरे को बतोर शिक्षिका राश्टिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है यह है पंजाब की जिला बर्नाना का गवर्मेंट प्राइमरी स्मार्ट स्कूल बहला और यह है यहां के प्रधान अध्यापक श्री हरप्रीट सिंग इन्होंने स्कूल को स्वच और आधुनिक बनाने के लिए कई अभिनव कारे किये जैसे विशेश शिक्षा गतिविधी पार्क बनाना, भाषाओं, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विशेक्षेत्रों की स्थापना करना समुदाई की मदद से स्कूल की बुनियादी धाचे को बहतर करना इनकी अदम में निष्ठा और समर्पण को हम नमन करते हैं हर प्रीट सिंग को बतौर शिक्षक राष्ट्रिये सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है ये हैं शिक्षा के जगत व्यापक स्थर पर स्थापित लिखक श्री ईश्वर चंद्रनायर जो उडिसा राजे के कानपुर गाउं जिलापुरी में सरकारी उच्च प्राथमे तिद्याले में सहायक शिक्षक है आसपास की गाउं में कम्प्यूटर द्वारा निशुल्क शिक्षा उनका समाज को अमूले योगदान है श्री ईश्वर चंद्रनायक को बतौर शिक्षक राष्ट सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है केरल के त्रिसूर डिस्टिक के केंद्रिय विद्याली की शिक्षिका जेनस जेकब विद्यार्थियों को किताबों से दोस्ती करवाना सिखाते हैं पढ़ने में कमजोर बच्चों के लिए कॉमिक्स के जरीय सीखना बड़ा असान हो जाता है हमें चात्र को बारी दुनिया में ले जाना होगा चात्र को इस तरह से पढ़ाया जाना चाहिए कि वो जीवन के अनुभव से जुड़ सके जेनस जेकब को बतोर शिक्षिका राष्टिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है जिला मुलगू राच तेलंगाना और ये हैं यहां की जिला परिशद हाई स्कूल के शिक्षक श्रीक कंदाला रामन्या इन्हों ने अपनी स्कूल में इनोवेटिव मैथमाटिक्स लाब और डिजिटल लर्निंग हब भी विकसित किया है सभी चात्र इसका उप्योग बड़े पैमाने पर कर रहे हैं हमारे चात्र विविन नाकार के ग्राफ सीट के माधियम से फर्मॉला विकसित कर रहे हैं श्रीकंदाला रामया को बतोर शिक्षक राष्ट्रे सम्मान 2022 से सम्मानिक किया जाता है स्कूल लीडिशिप स्किल्स का एक बहतरीं उधारण है श्रीकॉस्तुप चंद्रचूशी जो राजकिय इंटर कॉलिश प्रताप पर नैनी ताल उतरा खंड के प्रधान अचारे हैं इन्होंने स्कूल में वर्चूल लाब का निर्मान तरवाया आई सीटी आधारत शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक वेबसाइट फी डिवलिप की बच्चे के अधिन किशुविदा के लिए मेरे मन में ये बिचारा आया और मने डिजिटल लाइडरी का काम पार्म किया शिक्षा में उनके योगदान के लिए बता और शिक्षा राष्ट्रिय समान 2022 से समानित किया जाता है मुंबाई महराष्ट का चत्रभुज नर्सी मेमोरियल स्कूल यहां की प्रधानाचारिय श्रीमती कवीता सांगवी प्रचनात्मक सोच को विक्सित करने नई शिक्षा नीती को जमीन इस तर पर क्रियानवित करने में योगदान दे रही है मैंने फर्स स्टांडर्ट से ही स्टीन बेस्ट करिकिलम का निर्मान किया कवीता सांगवी एक आदर्श स्कूल प्रशा सके श्रीमती कवीता सांगवी को बत और शिक्षिका राष्ट्रीय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है ये है उत्तर प्रदेश के दिवर्या जिले में कंपोजिट स्कूल सहवा के शिक्षक श्री खुर्शी देहमत सीमित संसाधनों से आपने पुनर नवीनी करण योग्य सामगवी के साथ रेदय और मानव संचार प्रणाली आदी के मौडल बनाए हैं और छात्रों से प्रयोग कराए हैं बैने अपने सीछर तकनीक को इतना सरल सहाज और सुगम बनाया जिससे बच्चियों को साइंस बहुत आसान लगने लगा श्री खुर्शीद को बतावर शिक्षत राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है ये है माला जिग्दल दोर जी प्रिंसिपल मौडर्न सीनिय सेकंडरी स्कूल गैंटॉक सिकिन शिक्षक के उच्चतम मानकों को छूने के संकल्प के साथ उन्होंने धन जुटा कर दो कमरों का निर्मान करवाया साथ ही टिक्नालोजी का उब्यूग करते हुए मौडर्न तकनीकों पर जोर दिया रजनातमक शिक्षण रणनीटियों को बढ़ावा देने के लिए शिक्षकों को प्रिशिक्षित किया उनके इन्ही प्रयासों को सराहते हुए उन्हें बतार शिक्षिका राश्ट्रीय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है यह है मम्ता अहाल 36 गड़ के पंडित सखाराम दूबे शास की अप्रात्मिक शाला की एक सहायक शिक्षिका जिन्होंने विद्यालाई में शिक्षा का एक दिलचस्प माहौल बनाया है यहां बच्चे नाचते गाते अपना पाठ याद करते हैं मम्ता ने घर घर जाकर अभीभावकों की काउंसलिंग की और उन्हें शिक्षित होने का महत्व समझाया मम्ता अहार को बतोर शिक्षिका राश्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है गोवा जिला मोर पिरला के गवर्मेंट हाइज स्कूल की प्रिंसिपल है श्रीमती मारिया मुरेना मिरांडा ग्रामीन आदिवासी स्कूल के बन्यादी धाचे को देटर और बच्चों के अन्कूल बनाया इन्होंने आदिवासी बच्चों के धर का दोरा किया रिमीडियल क्लासिस नी श्रीमती मारिया मुरेना मिरांडा को बतौर शिक्षिकार राश्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानिप किया जाता है असम जिला सुनित पुर के सी एनेस हायर सेकेंडी स्कूल की प्रिंसिपल है श्रीमती मिनाक्षी गोस्वामी इन्होंने चात्रों और शिक्षकों दूमों की जरूरतों को समझा और नित्रत प्रदान करने वाले शिक्षकों के साथ पार्टे क्रम का विकास का मार्ग दर्शन करने में मदद की भाशा के खित्र में किये गए इनके कारिये सराहिये हैं श्रीमती मेनाक्षी गोस्वामे को बटोर शिक्षिका राष्टिय सम्माद 2022 से सम्माद किया जाता है श्रीमती मीनी योशी को उनके योगदान के लिए राष्टिय सम्माद 2022 से सम्मानित किया जाता है लथाक की जिला कारकल के करित ग्राव में स्थित गवर्नमेंट मिडल स्कूल जहां इनके इंग्लिश और इंवाइन्मेंटल स्टीज के अधियापत श्रीमोहमत जाबिर बच्चों को इंग्लिश फनेटिक्स, ग्रामर और वकाबलरी सिखानी के लिए लथाकी गानों की ट्यून और ट्लापिंग वाइल लेर्निंग जैसी टिक्नीक्स का इस्तमाल करते हैं साथ ही लेंग्वज गेम्स, कहानियों और आकरशिक स्लोगन्स के माधियम से भी पढ़ाते हैं श्रीमोहमत जाबिर को बताओ शिक्षक राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है ये है सालेकर जिलाराइसेन मध्यप्रदेश यहाँ के शिक्षक नीरत सक्सेना के जुनून की बदौलत भील आदिवासी क्षेत्र के बच्चों के शैक्षनिक स्तर में विध्धी हुई है बुन्यादी आवश्चिताओं में सुधार कर उन्होंने एक आदर स्कूल स्थापित किया है आदिवासी इलाके में शिक्षा के स्वरूप को बदलने के लिए श्री नीरत सक्सेना को बतौर शिक्षक राश्क्र सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है यह बिहार पतना के महादेव हायर सेकेंडरी स्कूल के शिक्षका शिरीमती निशिक उमारी जिन्होंने कुछ संगठनों के सयोग से बाल अधकारों, दहेज, महावार संबन्दी स्वच्षता, प्रदूशन मुक्त वातावरन बनाने जैसे कई विशों पर जागरुकता कारेक्रम किये हैं साथ ही एक राजस्तरिय करियर काउंसलर के रूप में भी सक्रिये हैं सो श्री निशीकुमारी के इन्हीं प्रयत्नों को सरहते हुए इन्हें बदोर शिक्ष का राश्च्रे सम्मा 2022 से सम्मानित किया जाता है श्री प्रदीपनेगी राजकिया इंटर कॉलेज भे हरी द्वार उतरा खंड में लेक्षर हैं इन्होंने विभिन जाकरुपता कारिकरमों के माध्यम से समाझ को संघतित किया वंचिद बच्चों के मातापिता को फ्रेरिद किया कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेजे इन्होंने इन्नवेटिव एक्सपरिमेंस को बढ़ावा दिया इनके द्वारा वेबसाइट पर डाले गए लेक्चर से अंगिन च्छात्रलाव उठा रहे हैं उनके इस योगदान के लिए श्री प्रदीप नेगी को बतार शिक्षक राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है माननिय राष्ट्रपती श्रीमती द्रौपदी मुर्मु से हम विनम्र अनुरोद करते हैं क्रिप्या वश्ट 2022 के राष्ट्रे शिक्षक पुरसकार प्रदान करने हे तू मंच के आगे आएं श्री अमित कुमार नवदय विद्याले समिती सुष्री अंजु दहिया हर्यान श्री अर्विंद राजादी पुदुचेरी श्री अरुन कुमार गर्ग पंजाब श्री बुद्ध देव दत्ता पश्रिम बंगाल श्री दुर्गा राम मुवाल राजस्थान श्रीमती जी पॉन शंकरी केंद्री विद्याले संगठन श्रीमती गंची तिम्रे आर्मराक मेगाले श्री हरप्रीत सिंग पंजाब श्री ईश्वा चंद्रनायक ओडिशा श्रीमती जेनस जैकब केंद्री विद्याले संगठन श्री कंदाला रामया तेलंगाना श्री कॉस्तूप चंडर जोशी उत्राकंड above कॉस्री मती क्वेत शंगवी निए प्रूनशी नियुट झाल्चाणिशन श्री खुषीद आमद उत्रप्रदेश श्री कॉस्वेत आमद उत्रप्रदेश श्रीमती माला जिग्दल्दोर्जी सिक्किम सुष्री मंता अहार जटिसगर श्रीमती मार्या मुरेना मिरांडा गोड़ श्रीमती मिनाक्षी गोस्वामी असम् श्रीमती मिमी ήोशी नगलेंड श्रीमोहमद जबल्टाख श्री मीरत सक्सेना मध्यप्रदेश श्री मतिन निशी कुमारी बिहार श्री प्रदीप नेगी उत्राखंड मानने राश्वपति जी का पुरसकार वित्रण हेतु हम आभार व्यक्त करते हैं अब अन्य इक्टिस पुरसकार विजेता शिक्षकों की उपलब्धियों और सरानिय प्रयासों पर आधारी एक लगू फिल्म आपके समक्ष पस्तुत है और में इमफाल का इस्टन आइडल हाई स्कूल और यहां के प्राइमरी टीचर है श्री नौंग माइथ हम गौतम सिंग अपने रचनात्मक और जॉइफल लर्निंग तक्वी के साथ इन्हों ने बच्चों के लिए पढ़ाई को खेल बना दिया है ब्लाक बोर्ट की जगह वाइड बोर्ट और कलासरोम अब स्कूल की पहचान बन गए है बांबो माट की मदद से बुलटन बोर्ट बनाए टीचर्स की एक वॉलंटियर टीम बनाए श्री नौंग माइथ हम गौतम सिंग को उनके प्रयासों के लिए बतार शिक्षक राश्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है यह है शिक्षक ओम प्रकाश पाठीदार जो की मध्यप्रदेश की शासकी उठक्रिष्ट विद्याले शाजापुर में विज्ञान के लेक्चरर नियुक थें विज्ञान को तक्नीक से जोड़ कर इन्होंने ICT का प्रयोग करते हुए विज्ञान जैसे कठिन विशय को विद्यार्तियों के लिए बेहच सरल बना दिया है उन्होंने शाजापुर के लिए लोग जैविविदता बंजी तैयार करवाई है शिक्षक ओंपकाश पार्टिदार जी के अनोखे सहयोग के कारण उन्हें प्राष्ट्रीय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है यह है दिली के प्रशांत विहार का निकम प्रतिभा विद्याले और यह है यहां की समर्पे टीचर श्रीमती रजनी शर्मा इन्हें Innovation in Education के लिए जाना जाता है इन्होंने Virtual Classes के लिए दिल्चस्क Study Material टिवेलप किया और वालगीत से पढ़ाने की कलाने बच्चों का रुजान पढ़ाई में बढ़ाया और परियावरन संडक्षर का महत्वा समझाया श्रीमती रजनी दूसरे टीचर्स के लिए मेंटो की भूनिका भी निभाती है इन्हें बतौर शिक्षि का राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है श्री के रामचंदरन कीलंबल पंचायत संग प्रात्मिक विद्याले रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट अमिलनाडू के प्रात्मिक शिक्षक है लॉगडाउन की दौरान सेल्फ लर्निंग टास्क के लिए जात्रों को इन्होंने मोबाईल उपलब्ध कराए ICT, High Tech Lab और Computer जैसी सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई हैं यहां स्तमिल भाषा की प्राचीन रचना तिरुक कुरल से अवगत कराया जाता है श्री के रामचंदरन को बतोर शिक्षक राष्ट्रिये सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है आंदर प्रिदेश के कनूरू में ASN RA जिला परिशद हाई स्कूल में भौतिक विज्ञान के शिक्षिका है श्रीनती रवी अरुना के मनास लर्निंग तक्नीग का समाविश करके एक्सपेरिमेंट्स करने के साथ विज्ञान के प्रतियों की रुची को बढ़ाया है कम लागट वाले टीलेम का इस्तिमाल और इनुवेटिग ग्रूप क्लिनिकल सुपर विज्ञान मॉडल जैसे कारे इन्हें विशिष्ट बना रहे हैं श्रीनती रवी अरुना को बतार शिक्षिका राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है ये है जिला दक्षिर ध्रिपुरा के साउथ मिर्जापूर हाइ स्कूल में विज्ञान के अध्यापक्षी संतोषना विभिन्द रंगीन रोश्नी में प्रकाश संचलेशन के दर की गर्णरा करने के प्रयोग दियने की संड़चना जियोमेट्रिकल शेप्स की व्याख्या करने के लिए इन्होंने कई मॉडल तयार की है तिनकी प्रभावी शिक्षन शेली ने उन्हें समुदाई के लिए मैन फ्राइडे बना दिया है श्री संतोष नात को बतौर शिक्षक राष्ट्रे सम्मान 2022 से सब्मानित किया जाता है ये है बिहार सपार के ललित नाराएं लक्ष्मी नाराएं प्रोजेक्ट परस आई स्कूल के शिक्षक श्री सौरब सुमन जिन्होंने विज्ञान और करनत के लिए ईसामगरी मिक्सित की है साथ ही चात्रों को अन्हे गत्विद्यों में सक्षम बनाने के लिए कोडिक और रोबोटिक्स को भी महत्प दिया है इनके चित्रों और रचनात्मक्ता ने छात्रों और समधाय के बीच चागरुपता लाने में मदद की है श्री स्वारब सुनिन के इनी प्रयत्म को सराहते हुए इन्य बतोर शिक्षत राष्ट्री सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है केद्री शासित प्रदेश चंडीकर के धनास गाउं में राजगी वरिष्ट मार्धिमिक विद्याले की प्रचारया श्रीमती सीमा रानी का विद्याले परिसर उनके शिक्षा के प्रती दृष्टी कोन, लगाव वसमर्पन का अनोखा उदाहरन है जीवन जीना कैसे है? इसका प्रशिक्षन आज यहां शिक्षा का एहन अंग है उस तक ज्यान वजीवन मूलियों के साथ साथ यहां विद्यार्थी लिक्विट साबुन बनाना टेबल मैनर्स आदी सब सीखते हैं श्रीमती सीमा रामी को बदोर शिक्षिका राष्ट्रे सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है महराश्ट्र के बेट जिले का गाउं दामुनाईक टंडा, संगीत तथा आदियो वीजूल शिक्षा सामगरी के उपियोग द्वारा शशिकांद कुल्थे ने बच्चों में पढ़ाई के प्रती दिल्चस्पी जगा कर अपने स्कूल में जीरो ड्रॉप आउट को संभव किया है बच्चों के लिए रहने खाने की व्यवस्था कर प्रवाजी परिवार के बच्चों की स्कूली शिक्षा को सुनिश्चित किया है श्री शशिकांद कुल्थे को बतोर शिक्षक राश्ट्री सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है यह जारखन उर्वी सिंग्भून के टाटा वाकर्स यूनियन हाई स्कूल के शिक्षका शिरीमती शिप्रा जन्होंने स्कूल का काया पलट कर उसे बेतर और निपुन स्कूल बनाने के लिए मार्ग दर्शन किया है इसी के साथ समाज और पर्यावरन के लिए नई तक्निकों और प्राकरतिक संसाधनों के माध्यम से छात्रों को सीखने के लिए प्रिरित किया है शिक्षिका श्रीमती शिप्रा की प्रयत्नों को सराती हुए, इन्हें बतौर शिक्षिका गास्ट्रिय संवान 2022 से संवान किया जाता है। कई creative तरीकों को अपनाया है। उनकी इन प्रयासों को सराते हुए बता और शिक्षक राश्ट्रिय संवान 2022 से संवानित किया जाता है। कि लोग हमरी स्कूल देखने के लिए आते हैं। श्री सोमनात वावन वालके को बतौर शिक्षक राश्ट्रिय संवान से संवानित किया जाता है। ये हैं राजिस्थान के बीका नेर्सिले में राजिकिय उच्च माध्यमिक विद्याले पधर की विज्ञान शिक्षिका श्रीमती सुनिता। श्रीमती सुनिता को अनूठे प्रयोगों, प्रयासों और कारियों के लिए बतौर शिक्षिका राश्ट्रिय संवान दो हजार वाईस से समानित किया जाता है। जिला मेर्चल मलकाज के प्रदेश ते लंगाना और ये हैं यहां के डीपीएस के प्रिंसिपल। श्रीमती सुनिता राओ डीपीएस में उन्होंने टॉई लैब की स्थापना में अपनी महत्वपूर्ण भूनी का निभाई है। इटेग्रेशन ऑफ टेक्नोलजी एंड स्टाडीज इतने अच्छे हो रहा है कि बच्चे खूप सीख रहे। इच वन टीच वन के प्रयासों द्वारा ये अपने स्कूल के कर्मचारियों की मदद करती है। श्रीमती सुनिता राओ को बदोर शिक्षिका राष्ट्रीय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है। जिला महबूप नगर राज्ज तेलंगाना और ये है यहां के जिला परिशद हाई स्कूल के शिक्षक श्रीटी एन श्रीधर। इन्होंने शिक्षा और शिक्षण कारियों में विद्यावारधी और अपना वेतन दान करके कलाम ड्रीम फोर्स अकैडमी की स्थापना करने जैसे इनोवेटिव तरीके अपनाए। मेरी छात्रा का चैयन जपान में होने वाले साइन्स एक्सचेंज प्रोग्राम साकूरा के लिए भी हुआ। श्रीटी एन श्रीधर को बतौर शिक्षक राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानिक किया जाता है। ये हैं गुजरात जिला राजकोट सेंट मेरी स्कूल के अध्यापक श्री उमेश भरत भाईवाला। इनकी पढ़ाने की रोचक शैली का ही परिणाम है कि पिछले तीन वर्षों से इनके विद्याले में बोड का परिणाम 95 से 100 प्रतिशात आया है। ये ग्रामीर बच्चों के लिए दियमित शिविर आयोजित करते हैं। शिक्षा में टिक्नॉलोजी का इस्तिमाल और टेक्स्बुक का डिजिटली करण करने में इनका योगदान सराहनी है। श्री उमेश भरत भाईवाला को बता और शिक्षक राक्ष्चे सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है। साकार हो रहा है। श्री टीपी उमेश को बतार सिक्षक राष्ट्य सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है। BCM स्कूल लुदियाना की प्रिंसिपल शिरीमती वंदना शाही चात्रों में चिपी काभिलियत को बढ़ावा देने में विश्वास रखती हैं। इन्होंने विभिन ने लैब जैसी सुविधाय उबलब्ध कराकर चात्रों की रुची और लीडर्शिप क्वालिटीज को विखसित किया। तेजी से बदल रहे इस दुनिया में नॉलेज के साथ साथ फ्यूचर स्किल्स का होना बहुत ज़रूरी। सरकार में इनके असाधारण प्रयासों को सराहा। वंदना शाही को वदोर शिक्ष का राश्ट्रे सम्मान दुहजार बाई से इच सर्मानित किया जाता है। जात्रों की लिखावड बेहतर हो इसके लिए उन्होंने सुलेख का रास्ता अपनाया। शिक्षक में अलग तरह के योगदान के लिए श्री विरेंद्र कुमार जी को बताओर शिक्षक राश्ट्रिय पुरसकार 2022 से सम्मानित किया जाता है। GPS अनोगा डिस्ट्रिक्ट चमबा हिमाचल प्रदेश के JBT इंचार्ज श्रे युद्धवीर जी स्कूल में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, बड़ी आसानी से पढ़ाते हैं। पॉर्टल हर घर पाटशाला से संबंधित ICT कौर्डिनेटर ऑफ स्कूल और हिमाचल प्रदेश में NEP 2020 को कार्यान वित करने के लिए बनाए गए। फोकस ग्रुप के सदस्य के रूप में अपना महत्वपून योगदान दिया। श्री युद्विर जी को बता और शिक्षक राष्ट्रिय पुरसकार 2022 से सम्मानित किया जाता है। अंडमान निकोबार के गवब्मेंट सीनिर सेकेंडरी स्कूल बंबु फ्लाट के शिक्षक श्री रंजन कुमार विश्वास द्वारा। दिव्यांग बच्चों को किये गया उनके नवाचारों ने उन्हें विशेश पहचान दिलाई है। उन्होंने बच्चों के साथ साथ उनके पेरेंट्स को भी ट्रेनिंग देने का कारे शुरू किया ताकि बच्चों में जल्दी और बहतर सुधारा सके। और वो अपने इस काम में सफल साबित हुए। श्री रंजन कुमार बिश्वास को उनके सराहनिये कारे के लिए बतौर शिक्षक राष्ट्रिय सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाता है। माननीय राष्ट्रपती जी से हम पुन्य अनुरोद करते हैं कि कृप्या वश्ट 2022 के राष्ट्रिय शिक्षक पुरसकार प्रदान करने ही तू मंच के आगे आएं। श्री नौंग माइथन गॉत्म सेंग मनुपीर श्री ओम प्रकाष पाठीदार मध्यप्रदेश श्रीमती रजनी शर्म दिली श्रीमती रजनी शर्म दिली। श्री राम चंद्रन के तमिलनाडू श्रीमती रावी अरुन आंध्र प्रदेश श्री संतोषनाथ ट्रिपुराइ श्री सारप्सुमान बिहार श्रीमती सीमारानी चंडिगड श्री शशिकांथ संभाजी राव कुल्थे महराश्र श्रीमती क्षिप्रा जारखंड श्री सिद्धार्थ यंजान एकलवे मोडल आवासी विद्याले श्री सोमनाथ वामनवाल के महराश्र श्रीमती सुनीता राजस्थान श्रीमती सुनीता राव केंद्रे माध्यमेक शिक्षा बोर्ड श्री टियन श्रीदर तेलंगाना श्री उमेश भरत भाईवाला गुजराथ श्री उमेश टीपी करनाटक श्रीमती वंदना शाही केंद्रे माध्यमेक शिक्षा बोर्ड श्री वीरेंद्र कुमार, हिमाचल प्रदेश श्री युद्विर, हिमाचल प्रदेश श्री रंजन कुमार विश्वास, अंडमान निकोबाद वीप समुह मानने राश्रपती जी का पुरसका वित्रण हेतु हम आभार व्यक्त करते हैं और उनसे विनम्र अन्रोद करते हैं कि आज के इस अवसर पर सभी को अपने आशिरवचन प्रदान करें सिच्छक दिवस्के अफसरफर आयो जी स्कारिक्रम में रुपस्तित केंद्रय सिच्छा मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधन जी केंद्रय सिख्छा राज्य मंत्री स्रीमती अन्यपुर्णा देवी जी डक्टर सुबाश सरकार एवं डक्टर राजकुमा रंजन सिंग जी राष्टा सिख्छा पुरसकार प्राप्त करने वाले सभी सिख्छागोनों देवियों सोजोनों सबसे पहले मैं सभी देश बाशियों की और से अपने देश के सिच्छा सुमिदाय को नमन करती हूं आज पुरसकार पाने वाले सभी सिख्छोकों को मैं हर दीग बधाई देती हूं ये देखकर मुझे प्रसंता हुई है कि आज पुरसक्रित 45 सिच्छोगोन भारत के कोने-कोने से आये हैं उनमें एक दिभ्यांक सिच्छोक तथा अठारा मुहिला सिच्छोकों को पुरसक्रित करके मुझे बिशेश प्रसंता हुई है इस समारह के प्रभाभी आयजन तथा शिच्छा के छेत्र में किये जा रहे औने प्रयासों के लिये में श्रीश्र धर्मेंद्र प्रधान जी तथा शिच्छा मुंत्रड़े की पूरी टीम को प्रसंग्सा करते हुँ प्रयासिच्छोक गण सिच्छोक दिवस के इस अफसर प्यार में आपने उन सिच्छोकों का साधर स्मरण करते हुँ जिन्होंने मुझे ना सिर्फ पढ़ाया बलकि प्यार भी दिया और संघर्ष कान्ने की प्रयरणा भी दिया अपने अपने परिवार बसिच्छोकों के मार्गदर्शन के बल पर मैं कले जाने वली अपने गाउं की पहली बेटी बनी अपनी जीवन यात्रा में मैं जहां तक पहंच सकी हूँ उसके लिए अपने उन सिच्छोकों के प्रती में सोधे कृतग्यंता का अनुभव करती हूँ हमरी संस्कृती में सिच्छोक पुज्योनिय मने जाते हैं मैं भी यह मनती हूँ की एक निष्टावान सिच्छोकों को अपनी जीवन में जिस तरह की साथकता का उनुभव होता है उसकी तुलना नहीं की जा सकती है सायद इसलिए जो भारत के दूसरे राष्टपते डक्टर राधाकिष्ण के प्रसंग्षकों ने उनका जनम दी मनाने का प्रस्ताप राखा तो उस विश्यप्रति दार्शनिक लेखों एवं स्टेट्समेन ने ये इच्छा जाहिर की कि उनका जनम दीन सिच्छोक दिवस क के रूप में मनाया जाए ये सिच्छो भी रह चुके थे और अपने सिच्छो रूप को ही उन्होंने सब से अधिक महत्तो देना जाहा भारत की एक अन्यम हान पूर्व राष्टपति डक्तर एपीजे अबदुल कालाम से एक समार्हों में पुछा गया कि ओग एक बग्यान कि वे चाहेंगे कि उन्हें एक टीचर के रूप में याद किया जाए मैं भी अपने जिवन के उस पच्छो को सब से अधिक महत्तो देती हूं जो सिच्छा से जुड़ा हुआ है मुझे रायरूमपूर में श्री अरवबिंदो इंटिग्राल स्कूल में सिच्छो के रूप में यगदान देने का अफस्वर मिला थे मैंने ओडिशा के पहाडपूर में एक रिसिडेंशल स्कूल की सब स्तापना की है जहां गरी बीद्दातियों की सिख्छा दी जाती है बंचीत बर्ग को के बच्चे तो था दिव्यांग बच्चों के लिए अच्छी सिख्छा सुलोभ हो सके ए बिशेश प्राथमिक्ता सबको होने जाहिए प्रियोशिच्छ गोण जो मैं जारकन की राजचपाल थी तब राजचपाल होने के ना दे मैं राजज्य के सभी बिश्चों बिदालयों की चांसलार भी थी लेकिन मैंने स्कूल स्थार के सिख्षा को सर्वच प्राथमिक्ता दी मैं मानती हूँ कि योदी स्कूल स्थार के सिख्षा मजबूत नहीं होगी मजबूत नहीं होगी तो उच्छ सिख्षा का स्थार अच्छा नहीं हो सकता इसलिए मैं जार्कुन के स्कूलों में जाती रही। मैं राज के अधिकांग स्कुस्तुरवा गांधिपाली का विद्धालय में गई। मैं दिभ्यांग विद्धात्यों के स्कूलों में भी गई। मेरे जाने से एसे स्कूलों में सुविधायें बढ़ी उन स्कूलों के विद्धात्यों और सिख्योकों का उस्सा हो भी बढ़ा। प्रियो सिच्छोकोन आज की नोलेज एकोनोमिक में विज्ञान, अनुसंधान और इनोवेशन विकास के आधार हैं। इन छेत्रों में भारत की स्तिती को और मुझभूत बनाने की आधार सिला, स्कूली सिख्या द्वारा ही निर्मित होगी। मैं मानती हूं की विज्ञान सहित्य उत्वा समाजिक सास्त्रों में मोली क्रतिभा का विकास मात्रुहसा के द्वारा अधिक प्रभावी हो सकता है हमारी माता ही हमारी जीवन की आरंभय में हमें जीने की कला सिखाती है इसलिए नेचुराल टालेंट को विक्षित करने की मात्रुहसा स्वायोग होती है माता के बाद सिख्योग्योण हमारी जीवन में हमारी सिख्या को आगे बढ़ाते हैं योदी सिख्योक भी मात्रुभासा में पढ़ाते हैं तो बिद्धथियों सोचता के साथ अपनी प्रतिभा का विकास कर सकते हैं इसलिए राष्ट्य सिख्ञानेते में स्कूली सिख्छा तो था उच्छी सिख्ञा के लिए भारत्य भासाओं के प्रयोक पर जोर दिया गया है। बिज्ञान और उनुसंधन के प्रती रूची पैदा करना सिख्ञोकों की जीमेदारी है। में एक बार फिर कलाम साहिब का उल्ले करना जाऊंगी। बिज्ञान के प्रती उनका रूज्ञान स्कूल में ही मजबूत हो चुका था। उन्होंने कहा है कि उनके एक अध्यापक क्लास के सुभी बाच्चों को सुमंदर के केनारे ले गए और उड़ती हुई चीडियों को दिखा का एरोड डाइनामिक्स के बारे में रोचोक और सोलोर तरीके से समझाया है। डाक्टर कलाम लिखते हैं कि उन्होंने स्कूल में ही ये फैसला क्या है कि ओ बड़े होका रोकेट साइंटिस्ट बनेंगे। और ये वात गर कने लाइक है कि टीचों ने पहले क्लासरूम में ब्लाकबड पर चीडियों की उडान के बिसोय में समझाया था। टीचों के पुछने पर सभी बच्चों ने कहा कि वो समझ गये थे। केबल कलाम साहिब ने कहा कि वो नहीं समझ थे। अंत में ये सफ़स्ट हुआ कि असल में कोई भी बच्चा बिसोय को नहीं समझ गया था। इसलिए जो बिद्धर्थी साब साब कहते हैं कि वो नहीं समझ पा रहे हैं तो उन्हें कमजोर बिद्धर्थी नहीं समझना चाहिए। कलाम साहिब के निष्टावान उध्धापक ने नई सिरे से पूरी विशोय को क्लास के बाहर लेजार का सिखाया था। कलाम साहिब आपनी बक्तव्यों और उलेखों में उन अध्धापकों का साद और उल्लेख क्या करते थे। आच्छे सिख्यों प्रकृति के मोजूद जीवन्त उधारों की सोयाते से जटिल सिधानतों का आसान बना कर समझा सकते हैं। टीचेस के बारे में एक लोगप्रियो कथन है। दा मेडिकर टीजर टेल्स, गूर्ट टीजर एक्सप्लेंस, दा सुपिरियोर टीजर डेमोस्ट्रेट्स, दा ग्रेट टीजर इंस्पायार्स। और थार समान्यों सिख्यों की जान करी देते हैं। अच्छे सिख्यों समझाते हैं, स्रेश सिख्यों करके दिखाते हैं, मुहान सिख्यों प्रेरण देते हैं। मैं कहना चाहूंगी कि एक आदर से सिख्यों में चारों बते होती हैं। एसे आदर्स सिख्योंक बिद्धात्यों की जीवन के रचना करके सही उत्थ में राष्ट्र निर्मन करते हैं। प्रियो सिख्योंगोन हमारे देश में जो बाद, बीबाद, संबाद की संस्कृति को महत्तो दिया जाता था। तो हमारे देश में आर्यवर्ट, ब्रमगुप्त, बराहमिरी, मिहिर, भास्कराचार्य, चरक और सुसरुद्धे से गणितज्यों, बज्ज्यानिक और चिकिस्वक सामने आये। आधुगिनिक बिश्यों के बज्ज्यानिक भी उनके रिनी है। आप सबी सिख्योकों से मेरा उन्रोधे की विद्धात्यों में प्रस्न पुछने की तथा संका ब्यक्त करने की आदत को प्रसहित करे। अधिक से अधिक प्रस्नों को उतर देने तथा संकाओं का समाधार करने से आप सब की ज्यान में भी बुरुद्धी होगी। एक आच्छा सिख्योक स्वदेब नेई सिख्या ग्रहन करने के लिए सोयंग भी उस्षाहित रहता है। प्रियो सिख्योक गोन केंद्यो सिख्या प्रणाने मंत्राने ने एक आच्छा धेवव्यक्त किया है। सबको सिख्या अच्छी सिख्या। प्राइमरी स्कूल के स्तोर पर लोगभख पूर्य देश में सभी विद्धात्यों को सिख्छा के अफसर उपलब्ध है। भारत के स्कूलीज सिख्छा विश्चो के सबसे बड़ी सिख्छा प्राणयानियों में सामील है। 15 लाग से अधिक स्कूलों में लोगभख 97 लाग सिख्छो को द्वारा 26 करण से अधिक विद्धात्यों को सिख्छा प्राण की जा रही है। लेकिन स्कूल स्तर पर असली जुनोती आच्छी सिख्छा प्राण करने की है। बर्तमान में प्राथमिक बिद्धालेस्तर पर उनेक बिद्धात्यों को बुनियादी सक्ष्यत्या और संख्या ज्यान प्राप्त करने की में कठिनाई होती है। इसलिए हमरी सिख्यानिति में बर्स दो हजार पचीस तक प्राथमिक विद्धाड़स्तर पर सभी विद्धात्यों को मूल भुद्शाक्यत्ता बसंख्याग्यान प्राप्त कराने को सर्वच्यों प्राथमिकता दी गई है। इस राष्ट्यों प्राश से देश के सभी सिख्यों कों की मुख्यो भुमिका होगी। सिख्यों की हमरी सिख्याप्राणि की प्राण सकती है। हमरी सिख्यानीति में समाहित एर सोच मोहर्शी और बिंदो के सिख्या समंधी विचारों के अनुरूप है। हमरी सिख्यों अपने योगदान से शिख्यत भारत, विख्षित भारत का निर्मन की जाता है। करें। धन्यबाद, जय हिन, जय भारत। शिक्षकों ने प्रेम दिया और साती संघश करने की प्रेणा दी। बहुत सुंदर शब्दों में अपनी बाद विक्त की माननिय राश्ट्रपती जी ने हम उनका हिदे से आभार विक्त करते हैं। माननिय राश्ट्रपती महोदया, आपकी अनुमती हो तो समारो का समापन किया जाए। और अब आप सभी कृप्या राश्ट्रगान के लिए खड़े हो जाएं। हुआवाय राश्ट्रपती या राश्ट्रेश इंटी जाएं। झाएं। कर दो हो जले हो जाएं। झाएं। झाल झाल नई दिल्ली के विज्ञान भवन में राश्रिय शिक्षक पुरस्कार के अवसर पर देश के प्रथम नागरिक माननिय राश्रिपती द्रौपदी मुर्मु ने उतकृष्ट कारे करने वाले 46 शिक्षकों को आज पुरस्कृत किया उमीद हैं कि ये शिक्षक समाज में यूही ग्यान की रोश्नी फैलाते रहेंगे और हम सब को भी प्रेरित करते रहेंगे आप सब का बहुत बहुत आभार नमस्कार